तो आज तक के बज़ट बाजार में एक बार फिर से आपका स्वागत है और अब बारी है स्वास्त कीजिए हाँ आपके और हमारी स्वास्त का कैसे स्वास्त विभाग कर सकता है रक्षा सरकार एक एतिहासिक और बड़े पैमाने पर मेडिकल कावर के साथ मतलब अबावा केर जो अमेरिका में था उसके तज पर माना जा रहा है मोधी केर हला कि नाम इसका देश के नाम है लेकिन पांच लाख प्रती घर में एक साल में पचास करोड लोगों के लिए अब इसका क्य माने है कैसे फाइदा होगा इन सब पर बातचीत करेंगे निशान चतुरवेदी हमारे सायोगी हमारे साथ है डॉक्टर रवी मलिक उनके साथ है और ये है हेल्थ क्लिनिक में क्या सुद्रेगी देश के स्वास विभाग की हेल्थ ये पूछेंगे और अंशुमन तिवारी ह हमारे साथ हमारे वरिश सयोगी भी जुड़ गए है जो ऐसे मुद्दो की अच्छी समझ रखते है तो सरकार वाकई कुछ बड़ा करने की तरफ बढ़ रही है नहीं मैं पूछूंगी लेकिन उससे पहले निशान ये फैक्स हैं जिसको मैं अंशुमन सर से समझना चाओंगा लेकिन उससे पहले डॉक्टर मलिक बहुत जरूरत थी खासकर भारत जैसे देश में इस तरेके की पॉलिसी यानि की करीब पांच लाग की एक मदद दस करोड परिवार ओबामा केर जो था वो करीब साड़े पां निशां बैक्सीट लेता था सरकार ने ये जरूर माना कि समरद अगर देश है तो स्वस्त देश होना बड़ा जरूरी है ये बात तो बिलकुल सही है लेकिन बहुत सारी चीजें ये भी बहुत एक बहुत अगर ये निशान जी आपको बताओं अगर ये हो जाए तो बहुत बड़ी revolution होगी आप 50 करोड की जनता को अगर 5 लाक रुपे के हिसाब से coverage देदे तो बहुत बड़ी revolution होगी लेकिन ये किस तरह से execute होगी वो समझना बड़ा आवश्यक है अगर मैं आपको बताओं अगर 1% परिवारों ने भी इतना पैसा claim कर लिया अपने इलाज के उपर तो ये 50,000 करोड रुपया हो जाता है मतब if we go to the reality और 1-2% लोग इसको claim करेंगे ही करेंगे तमाम तरह की बिमारियां होती हैं non communicable बिमारियां इतनी हैं heart के operations होते हैं neurosurgery होती है senior citizens के लिए भी काफी अच्छी चीज़ के critical senior citizens के लिए भी किया है लेकिन इसको execute कैसे करेंगे ये बड़ा जरूर एक साल के अंदर 50,000 करोड का अगर claim आ जाता है वो भी केबल 1% अगर लोग ये करें 10 करोड लेकिन they will be covering 50 करोड और पीपल अगर आप हर परिवार में 5 लोग भी अगर लेते हैं तो ये होगा दूसरी एक बड़ी अच्छी चीज इन्हों ने किया है जो 1.5 लैक जो जिसे कहते हैं के wellness centers बनाएंगे ये बड़ी अच्छी सोच है क्योंकि अगर बगल में आपको छोटी बिमारियों का इलाज मिल जाएगा तो जो बड़े-बड़े tertiary care hospitals हैं उनके ओपर लोड भी कम कि बजट में बजट की पेपर अंचुमन जी ने शायद देखें इनका एलोकेशन कितना हुआ है इसमें कितना वह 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 अंचुमन जी से पूछूंगी लेकिन आप संजे निर्पम जी सरकारी एस्पिताल गए है कभी इलाज के लिए है गया हूं कई बार गया हूं अपने सब्सक्राइब जाता हूं जो निशान जो बात कह रहे हैं असी बात हो कि अस्पिताल में जानना तो बड़ा मुश्किल है मतलब हूमन डिगनिटी लूज करके इस देश में सरकारी एस्पितालों में अपना इलाज कराना पड़ता है ऐसी परिस्थिती दश्कों से चली आ रही है इस देश में क्या आप स्वागत करते हैं प्रधान मंत्री ने जो उस और ध्यान ले जाने की कोशिश की है संजे जी देश में इस समय जो बहुत बड़ा प्रश्न है वो दो सेक्टर में है एक एजुकेशन सेक्टर में और दूसरा हेल्थ सेक्टर में और इस नाते अगर हेल्थ केर की बात प्रधान मंत्री कह रहे हैं वित मंत्री कह रहे हैं तो निश्ची तुर पर इस स्वागत योग बात लेकिन जिस योजना की बाते कर रहे हैं कि पांच लाख रुपे तक का इलाज फ्री में मिलेगा दस करोर परिवार के लिए बिलकुल इसे प्रकार की योजना जब कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस की सरकार थी महारास में तो हम लोगों ने लागू की थी 2012 या 13 मे खुद आदर निये कॉंग्रेस सद्यक चुसमें की सुनिया गांधी जी आईतु ने लॉंच किया था राजी उगांती जीवन दाई पीवा योजना साड़े तीन वर्सों में भारतिय जनता पार्टी तो पूरी योजना बंद कर दी योजना बंद हो चुकी है आज जिस योजना की बात वित्बंतरी कह रहे हैं मेरा ऐसा मानना है कि हर परिवार से साल में पचास एक हजार उपे तो खर्च होंगे और पचास एक हजार पराले का इतना बजट नहीं है जिसका इसका डबल या ट्रिपल खर्चा ये डेढ़ हजार वेलने सेंटर बनाने में लगेंगे तो ये महज चुनाओं को सामने रख करके दिया हुआ एक बहुत बड़ा नारा है निश्ची तोरपर लोकल भावन है आकरशक है लेकिन निश लाख रुपए एक पृतिश्यत लोगों को देने की जरुवत पड़ेगी वो बहुती एक्स्ट्रीम केस की जो हायर बीमारियां होती है उनके में आवशक्ता पड़ती है जो बीमारियां सामानिता होती है उनकी व्यवस्ता हमारी सरकार ने उसकी कौस घटा के कर रख की है जैसे डाइलिसिस जैसे हाट में लगने वाला स्टंट और जैसे नीर प्लेस्मेंट ये सब भी बीमारियां हैं मात्रत्व के उपर जो हमने शुल्क में सुविदा दे रख की है ये वो आवशक्ता हैं मेडिकल आवशक्ता हैं जो की बड़े रूटीन में मिलती रहती है और महत्वपूर्ण इसकीम इस बजट की और इस पर प्रापरली चर्चा होकर लोगों को समझना चाहिए दो चीजें इसमें बहुत महत्वपूर्ण तत्थ हैं पहले चीत हुई कि इस तरीकी कि स्वास्थ बीमा योजना भारत के लिए नहीं नहीं है प्रदाद मंत्री स्वास बात कर रही है और जितना इसमें अगर क्लेंट आते हैं लेकिन मेरा इसमें बड़ा सवाल है जो मुझे सुधान शुजी से पूछना है ये ये स्कीम सरकार हेल्थ को लेकर सरकार की नीती में बहुत बड़े ट्रांजिशन का संकेत दे रही है यहां से सरकार अब इस तरफ जा रही है जहां वो हिल्थ सर्विस प्रोवायड नहीं करेगी हल्थ सर्विस इनेबल करेगी इसका मतलब यह के कहीं सरकार ने स्विकार किया है कि हास्पिट इसने बड़े प्योंकि आप 20 क्रोल का बजेट रख रहे हुँगे इतनी बड़ी स्कीम रन करेंगे 50 क्रोड लो लागू होगी तो मौझूदा हेल्थ बजेट के भीतर इसे लागू करना मुश्चिया ने बुरा क्या है सर इसमें बुरा क्या है क्योंकि या तो हम प्राइवेट कॉल होस्पिटल के बीच में पिस्ते हैं जहां पर ऐसे बिल्स होते हैं कि कोई दे नहीं पाता है ठीक है मैं सुदान्शु जी वक्त नहीं है मुझे रोजगार पर बढ़ना है सत्तर लाख नई नौकरियों मतलब उन्होंने कहा है दरसल कि सत्तर लाख नौकरिया आमने दी हैं पचास लाख युबाओं को स्कॉलर्शिप ये जो दावे हैं ये सबसे महतोपूर्ण है हर जिले में रो लेकिन रोजगार पर जो दावा है वो क्या कहते हैं आपके साथ जो एक्सपर्ट में है और टैक्स में आपको यहां इंटर्वीन करूंगा जैंत क्रिशना जी को जुड़ना था वो कुछी पलो में जुड़ेंगे लेकिन क्योंकि रोजगार का आपने पॉइंट यहां पर प्लानिंग की क्या वाकि जिस प्लान के तहत आपने ट्रेइनिंग की उतने जॉब्स आप गारेंटी कर पाए या नहीं कर पाए यह पहला सवाल पिछले साल को लेकर इस साल आपने फिर से 50 लाग नहीं नौक्रियों के लिए ट्रेनिंग देने का वाद और कर दिया लेकिन वर्सिस इंप्लिमेंटेशन ये सवाल बर करा रहे हैं इसके डेवलप्मेंट की परफॉर्मेंस सरकार खुद मानती है कि अच्छी नहीं रही और उसका विभाग भी एक दूसरे बड़े विभागे साथ मर्च कर दिया गया मंत्री को बीच में हटाया गया और जिस मुद्रा लोन की बात कर रहे हैं मुद्रा योजना में हमें समझना होगा कि लोन का टिकेट साइज यह 10,000 रुपए एवरेज लोन 10-11,000 रुपए है कि एवरेज लोन में कौन सा बड़ा रोजगार और कौन सी बड़ी बिजनेस की चीज़े तैयार होंगी हाम तर पर हम बजजटों स तब ही हो सकती जब कि आपकी अर्थ वे उस्था में बाकी चीजे बहतर हो रही हो जब आपकी एकॉनिमी ग्रो नहीं करेगी बाकी जिके रोकरियां नहीं बनेगी आप ट्रेंड भी कर देंगे आपरेटर्स को तो उनको जाब कहां मिलेगा तो रोजगार को लेकर बहस जो है बजट के दायरे में सिमट कर नहीं रखी जा सकती उसके लिए काफी अलग अलग पहलू है मुत्रा योजना के कुछ लाप कुछ लोगों को मिले हैं लेकिन उसमें चुछ की लोगों का टिकेट साइज कम है इसलिए बहुत बड़े पैमाने पर रोजगार मिला है इसके आंक साल चुनाओं में जाना है तो क्या इंकम टैक्स लाब में सरकार बदलाव करेगी मध्यवर को अपनी तरफ आकर्शित करने के लिए कुछ लोग लुभावन लेकिन प्रदानमंत्री ने पहले ही का था सपनों का बजट होगा लोग लुभावन बजट नहीं होगा अला कि य पचास हजार से बढ़ा कर पचास हजार अब ये जो कदम सरकार की तरफ से उठाए गए हैं उसको लेकर भी काफी लोगों का इंटरेस्ट दिख रहा है अब हम गरीब और महिलाओं की भी बात करेंगे आठ करोड घरों में उज्वला योजना महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक यह उसाइस घटने पर जो दांग है और कर दांग है वह भी आम आवण है को दिखा देते हैं डिल्ली में जोकी 73 रुपे पांच पैसे आप पहले खरीदते थे पहले के दाम वो एक्साइज घटने पर 65 रुपे के आसपास पहुंचता है लेकिन सेस लगने पर वापस पहुंच गया साहब 73 पे ही यानि आपने क्या किया इन शेहरों में आपने पहले तो एक्साइज घटाया लेकिन फिर सेस से जब पैसा ले लिया तो कीमत वही हो जा रही है आप देख लीजे दिल लिकोल का था मुंबई चेनाई हर जगा कीमत वही पहुंच रही है जो इस एक्साइज जूटी को घटाने के पहले थी तो इस पर मिनाक्षी एक रियाक्शन ले लीजे कहां से निकले थे लॉट के वापस वही आज़ा अंजरा जो ग्राफिक्स आपने दिखाए उसमें शेहर दर शेहर ये स्थिती बिलकुल साफ हो गई कि जब एक्साइज जूटी घटाई जाएगी लेकिन जो नियू रोट से एस टेक्स है वह आता है तो उसके बाद स्थिती क्या हो जाएगी ऐसी त्रिपाठी जी हमारे साथ मौजूद है एक्सपर्ट हैं इस मामले पर सार मैं ये समझ पाने में बिलकुल अपने आपको बहुत ही मजबूर समझ रही हूँ इस वक्त एक तरफ से आपने एक्साइज ज्यूटी घटाई लेकिन उसके बाद आपने कान उल्टा पकड़ा है आठ रुपे आपने उस पर बढ़ा दिया है तो या यह मान कर चलें कि वो दिन दूर नहीं पेट्रोल के लिए डीजल के लिए सौर रुपे तक देना पड़ेगा एकाम आदमी को देखे यह जरा बारीक मामला है और बित मंत्री जी ने बहुत बारीकी दिखाई है इसमें कोई पेट्रोल और डीजल के दाम कम नहीं होंगे शायद उसी इस्तर पर रहेंगे या हो सकता है कुछ सोड़े से बढ़ भी जाए लेकिन उन्होंने किया क्या है हाँ नहीं आभी साधन की कमी हो रही है और उनको लग रहा है कि GST में राजियों को जो हमें कॉंपनसेट करना पड़ेगा शायद वो पैसा हम नहीं लापाएंगे उन्होंने इसको सिर्फ बदल दिया है तो ये एक बारीकी उन्हों दिखाई है अपना शेर बढ़ाने के लिए और राजियो क्रोड उपे एक्स्टा कलेक्ट कियें अब और जो जो दाम घटे क्रोड आइल के तो उसका लाप कंजूमर को नहीं दिया है और सर्कारों ने अपने पास रखा उसका जो भी उप्यों किया हो एक अलग बात है तो अब अगर आगे भी क्रोड आइल के दाम बढ़ेंगे और अगर टेक्स रेट नहीं घटेगी तो नेचरली दाम बढ़ते जाएंगे जो आपने इंट की सवाल अब सीधे सुधानशु जी की तरफ आ जाता है कि क्या आप यह वो वक्त आ गया है कि ततकाल प्रभाव से जीस्ट के दायरे में आप ले आएं से देखिए जीस्ट के दा धर्मेंद्र प्रदान के साथ यही बैस कर रही थी सर अचुपी साथ रहे थे जोटा सा रियाक्शन क्यूंकि मैं एक बाट बोलता हूं यह जीस्ट को के दायरे में पेट्रोल डिजल को लाने की ही तयारी है और इसलिए एक साइस ड्यूटी घटाई गई है और और इंपोर था कि 2022 तक हर एक के पास अपना घर होगा कैसे होगा क्या रोड मैप होगा इस पर कोई सिती सपश्ट नहीं हुए क्योंकि एक तरफ तो आपने इंकम टाक्स और जीस्टी में कोई बदलाव नहीं किये आपने फुल इंडस्ट्री सेक्टर स्टेटस नहीं दिया जिसकी वक्त अपने घर का इंतजार कर रहे हैं किसानों जैसी नौबत न आ जाये आप मत्या कि और ये आठ लाक करोड जो लोग है इसमें हाउसिंग फोर-ओल में सब को घर देने की बात है इसके अंदर रूरल हाउजिंग भी आती है इसके अंदर एफोर्ड़बल हाउजिंग भ अगर आपको अभी तक जो किया सरकार ने मैं ये बात मानता हूँ कि इतनी effort कभी भी नहीं हुई जितना इन्हों ने गौर्णमेंट ने क्रेडिट लिंक सबस्टिडी स्कीम लाई साड़े छे प्रतिशत का छे लाख रुपे तक के लोन के उपर जादू की छड़ी चल गई सर रेस्ट हो डिए ने उसमें सब खुश हो जाएंगे सब बाया उसको उनका घर मिल जाएगा आम सब्सक्राइब के अभी तक जो इसमें और चीज़े करने की जुरूरत है वह है लैंड ठीक है सर मैं होंगी लॉट हूंगी अब पेट्रोल डीजल पर जरा हो जाए वापस देखिए अंजना जी मैं कॉंग्रेस पार्टी की भुनिकास पस्ट करतूं पेट्रोल डीजल के ब पार रही कम से कम पचास बार ऐसी मांग की है कि डीजल और पेट्रोल को जीएस्टी में लेके आई तो आप यह नहीं कह सकते कि सब चुप है जब हिंदुस्तान के हर चीज़ पर जीएस्टी लगी है तो जिस डीजल पेट्रोल की वज़ए से हमारा सब समाने का जीवन प्र जो मजाक किया गया पहले एक साइस जूटी घटाया जा रहा है और उसके बढ़ाया जा रहा है जो उदर से बार-बार कह रही है कि उल्टा कान पकड़ा गया है इस तरह की बदमासियां बंद कर देनी चाहिए लोग तरस्त हैं परिशान है परिशान है और ऐसी रुपे क्य पैसे प्रती लीटर देते हैं मुंबई में वो कह रहा है कान उल्टा पकड़ना बंद कीजिए कौन रोक रहा आपको जीस्टी के दाएरे में उसे लाने से संजे जी अपना माइक दे देंगे क्या जारा माइक में प्रॉब्लम हो रही है लिए पैट्रोल और डीजल राज्यों की आएका बहुत बड़ा स्रोथ होता है इस लिए इस बात में यह भी कहना चाहूंगा जो सेस की बात है आपने यह कभी सोचा है वो सेस यूज का हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर के डिवलप्मेंट के लिए यानि अगर रोड अच्छी होगी इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा रेल अच्छी होगी तो यही तो वो जगह है जहां पैट्रोल डीजल यूज होता है और साइस जूटी घटा कर सेस जोड़ दिया मतलब यह क्या किया देखे यह सेस इसलिए जोड़ा गया है कि उसका उपयोग इंफ्रास्ट्रक्चर के डिवलप्मेंट में इंवार्मेंट प्रोटेक्शन में किया जा सके योगि आप यह सोची अगर अच्छी सड़की नहीं देखे तो पासों नहीं किया ना बोज उसका एक तरह से कंजूमर का दूसरी तरफ से अगर हम देखे तो एक उन्होंने सेस का जो हिस्सा है वह साइस जूटी में कमी करके पासों नहीं किया ना कंजूमर को है ऐसा है जी इस टी लाने के पीचे भीच में अगर कोई रोड़ा बना तो सरकार हैं और इख्साइज ईूटी घटा करके राजिस सरकारों की कमाई आप कम कर रहे हैं और चूक ders categor जयाता है तो आप सभार हएं तो यह आं तो आपने राजिस सरकारों कि किन कि के कोई चिंता नहीं कि ति यह सब मैं बार बार कहरा हूं उमानदार प्रयास की जरुर्त है यह जो बार बार बिमान प्रयास major तुझवीन परुफिन आई तो मिल रहा ह। धेंड़ेस को जो ऑर कुरूर मिल रहा के पहुत सस्थर विल को सद्सें बढ़ेगा ही बढ़ेगा क्योंकि इंट्रनेश्ट्रल मार्केट में गुरू डॉल का भाव इस समय सत्तर डॉलर है आने वाले दिरों में और भी बढ़ सकता हूँ इसकी वजह से महंगाई की मार इस मामले में आप सुधांशु जी यूपीए थ्री बन गए बहुत हुआ महं कि सरकार ये नारा लोग देना सुरू करेंगे इस सवाल पूछेंगे सब्सक्राइब कर जाएंगे इस बजट में दो नए सेस पैदा हो गए आज तक के बजट बाजार में मेक इन इंडिया के लोगों के साथ आप ने देखा स्क्रीन पर की कैसे बजट बाजार का आगाज हुआ है लेकिन अगर हर नजर से इस बजट को देखे तो माना जा रहा है कि किसान के हित में बजट बनाया गया है मद्धिवर्ग को थोड़ी सी नराशा होती हुई दिखाई दे रही है और अब कैमरे के आगे से संबित पात्रा आपको इंट्री मारते हुए दिख रहे हैं रंजीत्ता रंजन पहुच चुकी है कॉंग्रिस पार्टी की तरह से पक्ष समालने के लिए लेकिन दिल्चस्प यही है कि किसान के हित में इस बजट को बचाया जा रहा है लेकिन क्या किसान खुश है मद्धिवर को कोई फायदा नहीं टैक्स लाब में कोई रिबेट नहीं लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में खास तौर पर स्वास के क्षेत्र में बड़ी बात क्योंकि medical cover एतिहासिक रूप से दिया गया है इस बार लेकिन इस बीच विपक्ष का ये कहना है कि ये वक्त लामबंध होने का आया है आई आपको दिखाते हैं कैसे सोनिया गांधी आवान कर रही है क्योंकि उन्हें भी लगता है कि पूर्ण आखरी बजट है सरकार की तरह से ये वक्त है विपक्षी नेताओं के लिए एक जुट होने का विपक्षी दलों की मीटिंग में सोनिया गांधी ने ये कहा है और कहा है कि जो सरकार बांटने का काम कर रही है सोच ऐसी देश में पैदा कर रही है कि विभाजन हो उसे रोकने के लिए सभी पार्टियों को एक साथ आना पड़ेगा और मोदी सरकार ने महंगाई बढ़ाई है मोदी सरकार में नौक्रियों की कमी आई है तमाम ऐसे मुद्दों पर घेरती हुई सरकार को सोनिया गांधी ने विपक्षी दलो की मीटिंग में ये भी कहा है कि ये वक्त है जब सभी पार्टियों को एक साथ आकर सड़क पर संग्राम करने की जरूरत है इससे पहले कि एक बार फिर हम सिलसलेवार ढंक से तमाम मुद्दे आपको दिखाए मुझे लगता है इस पर पुलिटिकल रियाक्शन होना चाहिए डॉक्टर सांबित पात्रा सोनिया गांधी कर रही है आवान महिगाई बढ़ी है आपके राज में वो कह रही है सड़क पर उतरेंगे और आपको अलग थलग करेंगे देखिए जहां तक सोनिया जी का इस प्रकार का बयान है मुझे लगता है कहीं न कहीं आज जो बजट का एक positive impact रहा है खास करके नमो केर का जो आज 50 करोड भारत वासियों के लिए जो स्वास्थ दिया गया है उससे बौकलाहट के मारे सोनिया जी ने इस प्रकार का बयान दिया है मुझे लगता है यह वो पुराना राग कॉंग्रेस का है कि हम भारत को बाटने की कोशिश कर रहे हैं जहां भारत आज पूरे विश्व में आगे बढ़ रहा है और खास करके 2018 के इस बजट के बाद गाव गरीब पिछडा दलीत इन सब के लिए भारत वर्ष बहुत काम कर रहा है मोदी जी के नितरुते में भारत आगे बढ़ रहा है मुझे लगता है भारत आज नयए भारत के अंदाज में आगे बढ़ रहा है सोनिया जी को सुन नहीं रहा है जाना स्टोर होगा जहां तक ये बता रहे मैडम की बात और दूसरी स्वास में एक अतिहासिक बात कहने की कोशिश कर रहा है पर पर परिवार को सबसे पहले ये बात आती है कि आप क्या रहे है कि 10 हजार करोड परिवार प्लीज प्लीज दस करोड़ का आपको आप जो पर्सन है उसको कम्प्लीट कर रहे हैं अमेरिका ने एक करोड़ के लिए स्वास बीमा चलाने की कोशिश की थी जो फेलियर हुए सवाल उड़ता है कि इतने पैसे आपको बज़ट 20 से 25 लाग करोड़ है इसमें खर्च होगा प्लीज पचाट लाग आपको मजबूरी मुझे रोकना पड़ रहा है क्योंकि शी रवीशंकर प्रसाद इस वक्त के इंद्रे मंत्री हमारे साथ जुड़ गए है रवीशंकर जी आपके ओफिस से ही इस बज़ट बाजार में आपका स्वागत है चाय पकोड़े वाला मेरे पीछे है सवाल मैं आप पर दागूंगी और पहला सवाल यही है कि इस बज़ट के जरीए आप कह रहे हैं कि आपने क्रिशी क्षेत्र में किसानों की सुद ली है आप कह रहे हैं कि स्वास्तक शेत्र में आपने मेडिकल कवर के साथ एतिहासे कदम उठाए है लेकिन क्या आपको लगता है कि सब कुछ आखरी वर्ष में करके आप सिर्फ गुजरात के नतीजों के बाद ये समझ पा रहे हैं कि किसानों की सुध गाउं की सुध लेना जरूरी है क्योंकि किसान कह रहे हैं कि अब बहुत देर कर दी खुजूर आते आते हैं शिराविशंकर प्रसाच जे देखे मैं आपसे एक बात कहूंगा ऐसा नहीं है कि किसानों के लिए इसी बार किया है किसानों की आमदनी दुगनी की जाए ब्लू रेविलूशन आगे आए भारत में आज दूद का उत्पादन दुनिया में सबसे ज़्यादा हो गया है ये सारी कोशिश कहां से हो रही है आज 6 करोड किसान ये आपके सॉयल हिल्थ कार्ड का प्रयोग कर रहा है आज मुझे ये बताए कि लगभग 66 हजार करोड का व्यापार भारते किसानों ने नैम पर किया है जो क्रॉप से डिजिटल तरीके से अपने फसलों को बेच रहे है तो ये सारा काम तो चल रहा है ऐसी बात तो नहीं है लेकिन हाँ अगर ये आया कि क्योंके हमको पूरी कमाई को दुगना करना है तो MSP को डबल करना पड़ेगा ये पूरा जो प्रॉसेस है ये हमारे किसानों के प्रतित प्रदिबद्दा को दिखाता है देखे मैं स्वास पर एक बात कहना चाहूंगा पांच लाख जो हमने एक इंवेस्पेंट की बात की है परको हम वेक्ति को देंगे लगबग पचास करोड़ लोगों को मिलेंगे दस करोड़ गरीब उनके परिवार को जोड़िए तो पचास करोड़ लोगों को होते है ये दुरिया का सबसे बड़ा हेल्थ केर प्रोग्राम है अब इसे आप नमो केर कहिए ये आपकी रूची है लेकिन ये एक एतिहासिक कांतिकारी कदम है और देखे इसका फाइदा क्या होगा अगर एक वेक्ति को बीमारी के पांच लाग हर साल मिलते हैं लोग हर साल बीमारी पड़ते हैं छोटे शहरों में अस्पताल खुलेंगे ये कितना बड़ा अधिक एक प सेंटर खुल रहे हैं तो हिल्थ अपने आप में इन्वेस्टमेंट जॉब क्रियेशन और स्वास्त इन तीनों का एक बहुत बड़ा आंदोलन बनेगा ये आप से हम कहना चाहते हैं और इसके बाले में एक बात में और कहना चाहूंगा हम गाउं गरीब की चिंता ऐसे नही ने ने खरी फसलों पर ही मेरा सवाल था सर्किया ये कहा गया है कि जो लागत है उसे डेड़ गुना हम देंगे नियूंतम समर्थन मूल तै करेंगे जादा तर किसान यही पूछ रहे हैं कि ये कीमत चुकि देश बहुत बड़ा है अलग जलग जगों पर अलग फसल ही दे रहे हैं आलू प्याद की चिंता की गई है एक बात अपने का आप कब से लागू होगा जब से बजट लागू होगा तब से लागू होगा अब आप पूछे इसका पैमाना क्या होगा देखिए नियूंतम मूल होगा जिस पर आपकी लागत पर खर्चा लगेगा और पिछली सरकार और इस सरकार में एक बहुत बड़ा अंतर है पिछली सरकार में कई कारणों से महंगाई हो भरष्टा चार हो बाकी हो लागत बतेदिक होता था आज फर्टलाइजर का दाम कम हुआ है इस बाग कभी नहीं बूलिये नीम उडिया के कारण आज आपके बी यू बनाया जाएगा यह मैं आपसे कहना चाहता हूं लेकिन जबसे बजट लागू होगा तब सिसको लागू करनी कोशिश की जाएगी और फिर मैं बहुत विनंता से कहूंगा ये एक मात्र नहीं है पिछले तीन चार वर्षों में कृशी के विकास के लिए जो डिजिटल टेक रों के लिए ग्रामरी लाकों के लिए ऑ्टिकल फाइवर नेट वर्ग का हूमने काम किया कॉंस सरकारम तीन साल में आया था नोफन प्रोग्राम तीन सावं ठावन किलोमेटर हमने साड़े तीन साल में लगाया कितना दो लाख पच्छास जार किलोमेटर आज एक लाख गाओं को हमने ग्राम पंचाई से जोड़ दिया आज आपको बताओं छोटे शारों में बीपियो खुल रहा है जिसमें इमफाल भी है जिसमें कोहिमा भी है जिसमें मुजफरपूर है जिसमें पटना है जिसमें बरेली है इलहाबाद है लखनव है धुले है आपके औरंगाबाद है नाकपूर है साउथ इंडिया के आज छोटे शारों में बीपियो खोल रहे है आज हमने एलेक्ट्रानि मोबाइल बनाने वाली फैक्ट है हिंदुस्तान में आ गई है उसमें लोगों लोगों को नौकरी मिल रही है आयोजन हो रहा है तो इस प्रकार से पूर्णता में इसको देखते हैं कि अब बात नौकरियों पर करते हैं सर क्योंकि करोड़ों से शुरुआत की थी जब पहले भी पूछा था आज मुझे इसका थोड़ा साब जवाब देने दीजिए तो कि आज तक को देश देख रहा है मुद्रा योजना में हमने चार लाख करोड़ दस करोड़ों को दिये हैं जिसमें सतर परसेंट महिलाए हैं और फिफ्टी परसेंट फर्स टाइम अंट्र रहा है यह सतर लाख सिर्फ इंप्लॉइट प्रॉब्लेंट फंड का है जिनका इंप्लॉइट प्रॉब्लेंट फंड कटता है उसकी बात है हमारे आईटी छेत्र में चालिस लाख लोग ड्रेक्ली काम करते हैं और डेर करो इंड्रेक्ली काम करते हैं जिसमें वन थर्ड मह तो यह सारे काम तो अभी यह वने बता है मोबाइल मनुफैक्चिरिंग की उसमें लगबग साड़े तीन लाख लोग डारेक्ट इंडारेक्ट काम करते हैं आपको मालूम है अजला जी कि उबर में और ओला टैक्सी सर्विसिस में कितने लोग काम कर रहे हैं जो पुरा आगे है तो इसको पूर्टा में देखने के जरूरत है कि रोजगार के अवसर हमने कितने मुहया करा है आप हम डिजिटल एकॉनमी को आने वाले पांस परशों में वन ट्रिलियंड डॉलर की इकॉनमी बनाने जा रहे हैं उसके पचास से सत्ता लाग लोग को नोकरी दिने वाले ह हारत डिजिटल इंडिया एक कारण एक बहुत बड़ा डिजिटल मार्केट बन रहा है जिसमें आपके स्टाट अप मुव्मेंट भी है जिसमें आपका बाकिस सब कारिक्रम आ रहे हैं तो एक प्रकार से देश में अर्थ व्यवस्था के लिए हम और रोजगार के लिए टैक्स लाब में कोई बदलाव नहीं है सेस नया का नया आप लगाए जा रहे हैं सर पेट्रोल डीजल की कीमत में थोड़ी सी एक साइस जूटी में राहत देते हैं और सेस लगा के फिर उसको वही पहुँचा देते हैं मद्ध वर्ग की नाराजगी क्यों मोल ले रही है य उनका टैक्स लेप धाई लाग किया था कि नहीं किया था दो लाग से फिर पांच लाग से कम की जिनकी इंकम है उस पर अधिक इंकम टैक्स एक्जम्शन दिया था कि नहीं दिया था मुझे बताईए तो आप और इस पर हमने क्या किया है चालिस हजार रुपिया फ्लैट ए इसके लिए जो बाकी उनका medical entitlement उसको रोका नहीं है इस बात को समझने की कोशिश करिए और मैं आपसे एक बड़ा सवाल पूछता हूँ middle class क्या चाहता है middle class अपनी भी चिंता करता है अपने बच्चों के भी चिंता करता है आज हम उनके लिए जो एक नया भरत बना रहे हैं अधिक सड़के बन रही है अधिक पोर्ट में काम हो रहा है digital India भरत की एक बड़ी तश्वीट आज भरत एक digital world में सामने आ रहा है रोजगार के ने ने अवसर प्राप्त हो रहे हैं और इमानदारी से साशन चल रहा है जहां लूट नहीं है तो क्या उनको इस भरत में भरोसा नहीं है क्या यह बड़े सवाल है और मुझे मालूम है कि देश का मध्यमवर्ग इस बात को समझता है कि आज मोदी जी की सरकार हिंदुस्तान में एक ऐसा साशन ला रही है जो देश के विकास के लिए काम कर रहा है तो मुझे लगता है कि मिडल क्लास को अगर आप इस रूप में मुझे मालूम है कि मिडल क्लास देश की चिंता कर दो किसको पेट्रोल और डीजल की कीमतों को जीस्टी के आमबिट में लाने की तयारी है किसको पेट्रोल और डीजल को देखिए मैं आपको ये बता दू नै आपने बहुत सही कहा इस पर जब आपको मालूम है कि अब एक जिसक्कार है जिसमें देश के साएर राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं कॉंग्रेस के भी होते हैं, आम आपी पार्टी के भी होते हैं, नितिश्कमार के भी होते हैं, ममताजी की भी होते हैं. 19 राजों में तो सरवानुवती से होजते हैं, आज तक एक भी ah not नहीं हुआ है, अब बहुत बड़े लोगों की ये मानना है कि अभी पेट्रॉल डीजल स हमारा कई खर्चा चलता है थोड़ा जीस्टी को इस्टैबलिश होने दिजिए फिर इसको जीस्टी के दारे में लाइए कई राज सरकारे अपना अलग एक साइज लगाती है आपको मालूम है कई और कर लगाती है तो इसलिए उनका एक विरोध है हम सरवानुमती बनाने की को अस्था में तो आखरी सवाल भी उसी किसान पर मैं अंत करना चाहती हूं 48 से 49 फीस्टी इस देश में क्रिशिक शेत्र को मतलब किसान है जो किसानी करते है लगबग 50 फीस्टी कह लीजे देश की आबादी लेकिन जीडीपी में उनका योगदान 19 फीस्टी के आसपास है इस आप एक सुनहरा सपना दिखा रहे हैं जिससे 2019 का दर्वाजा खुलेगा सत्ता के लिए बीजे पी के लिए एक बात बताओं बहुत विनमता से अंजना जी आपकी तमाम टीका टिपड़ियों के बावजूद इस साल सबसे बंपर क्रॉप 275 बिलियन का हुआ है की नहीं हुआ है मुझे बता दीजे हमने जो सॉयल हेल्थ कार्ट की बात की जो मने फसल बीमा योजना की बात की जो हमन है की नहीं आज एक बहुत बड़ी बात हमने और क्या की है वो उद्योग जो सीधा किसानों के लिए काम करेंगे और किसानी के लिए काम करेंगे उन पर 100% टैक्स एक्जेंशन है क्रिप्या करके इस बहुत ही क्रामतिकारी कदम को समझने की कोशिश करे आज तक के दर्शक कर आप स्वैम भी कि आज हम किसानी को यह तवज्जों दे रहे हैं कि ऐसी कंपनियां चाहे वो फूट प्रोसेंसिंग में हो या बाकी में हो जो किसानों के लिए अपना पूरा उद्योग लगाएंगी उनको 100% टैक्स एक्जेंशन है तो इसको मैंने का पूर्टा में समान करते हैं लेकिन ये एक उद्यमान भारत के गती देने वाला बजट है समानता और विकास दोनों का देखे रवी शंकर जी बजट के दिन आप आए आज तक पर और चलते चलते आज एक और बहुत मेहत्पून्ट चीज हुई है उस पर रियाक्शन आप से लिए बिना सर आपको जाने नहीं दोंगी राजस्तान के उप्चुनाओं के नतीजे कुछ कह रहे हैं क्या देखे उप्चुनाओं कई बार लोकल फैक्टर्स पर होता है हमारे सच्चाई है बाकी तथ्यों के जनकारी प्राप्त करनी पड़ेगी लेकिन एक बार आपके चनल पर कभी मैं आया था किसी एजंडर प्रोग्राम में तो उत्तर पदेश्ट में कई बाई एलेक्शन में ह दस्तों हम लोग हार गए थे बाद में जीते भी तो उप्चुनाओं का सम्मान है लेकिन हाँ इससे सही लेसन प्राप्त करना चाहिए अगर कुछ कमदोरी है इसको ठीक करने की कोशिश करनी चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका केंद्रे कानून मंत्री रविशंकर प्रसाथ आज तक पर एक्स्लूसिफ बाचीत करते हुए बजट पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए और आब वापस इस बजट का रुक करते हैं क्योंकि उन्हें उमीद है कि नतीजे बदलेंगे ज जो बदले जो वही राजनीती और जो उमीद लगाए आगे बड़े वही नेता जल्दी से रंजीत रंजन्जी अपनी बात पूरी करें जिसके बाद हम अब सभी लोगों के पास जाएं सहीद आपके पास पॉरल उसके बाद मैं फिर वहीं से शुरू होंगी कि आपने एक लाक का दिया था अब पांच लाक फैमिली को दे रहे है आप ये पैसा लेके कहां से आओगे दूसरा क्या आपके पास ये डेटा आपने दिया फाइनांस मिनिस्ट्री के बजट में कि पिछली बार जो एक लाक आपने बीमा स स्वात बीमा दिया तो कितने लोग उससे लबानवित हुए तीसरा फसल बीमा योजना आज अरुन जेटली साहब नहीं कहा कि 2,000 किसान सिर्फ लबानवित हुए और 20,000 करोर रुपए फसल बीमा कंपनियों को मिले जो सेंट्रल इस्टेट और जिस किसान को लोन नहीं चाह उनका भी कटता है. तो क्या स्वास भीमा का पैसा भी कंपनियों को फैदा पहुचाना हमारे सरकारी स्पॉटाल आपको पता है. तो क्या ये 5 लाग जो सरकारी स्पॉटाल का जो हम सब देखते हैं और प्राइवेट स्पॉटाल में जो व्यक्ति जाएगा इलाज किराने वो तो एक ही व्यक्ति से 5 लाग जब तक निकालेगा नहीं तब तक उसका इलाज खतम नहीं करेगा तो क्या यह ए इस है कम्पनियों को फैदा पहुंचाने के लिए है डोक्तव पात्रा जल्दी से किये पैसे आएगा रजी जल्दी से सभी रभी जी ने बहुत सारी बाते की वाले में भी जवाब देना चाहती है तो इस पर प्रशन उठता है कि आखिर प्राइवेट में जाएगा तो प्राइवेट वाले तो पूरे चूस लेंगे आप पहली बात ये बताईए पांच लाग करोड रुपए पांच लाग प्रावधान इसी बार बजट में किया हुआ है और देखिए एक बात याद रखिए ये ऐसा नहीं है कि जितने परिवार है अर्था दस करोड परिवार बिमार नहीं पढ़ेंगे और उनको फाइदा मिलेगा जो बिमार पढ़ेगा उसको ये फाइदा मिलेगा साइध जी क को लेकर कुछ नहीं कहा गया उमीद थी बहुत सारी व्यापारियों को मंजोले चोटे खारोबारियों को कि हमारे लिए कुछ होगा लेकिन डॉक्स आप ऐसा कुछ हुआ नहीं है ये हो सकता है ये अच्छा संकेत भी हो लेकिन क्योंकि हमारे साथ गोपाल केडिया जी हैं का एक्सपर्ट हैं आप सर एक ईवे बिल जिसके आज से शुरुआत हुई है उसके बारे में भी कुछ समझ नहीं आए कहीं ऐसा तो नहीं बजट के जक्कर में ईवे बिल कहीं खो गया हो और व्यापारियों से समझ जी नहीं पा रहे हूं देखिए बहुत प्रमुख शुर प्रृमम मी बिल के आने से सब्सवरू होने वाली है लेकिन मेरा प्रस्त निये है कि जी यस तरीके से काम कर रही है एक दिन में साथ चस्ट लाग से साथ लाग यवे बनेंगे जब हम जो रिटेन के लिए जाते हैं जा जीए जी हैस्ट की उनके साइट क्रेश कर जाती है हम इस वज़े से हमारा राजसु भी जो है वो कम आ रहा है जैसे पहले 83 हजार लाक आया था काम हो करके 76 हजार लाक हो गया फिर बर गया हमारा अभी 11 महने और 12 महने की बात हो रही है कि चुकि हर एक महने की 20 तारीक को पैसे आता है तो क्या GST इन साइट इसको कंट्रोल कर पाए है सहीद सहीद एक चीज में जोड़ दू जानकारी के लिए कि GSTN नेटवर्क आज भी नहीं काम कर रहा है उत्तरा खंड ने इवेबिल का इंप्लिमेंटेशन दस दिन के लिए पोस्पोन कर दिया है और GSTN नेटवर्क में आज भी उस तरीकी की प्राब्लम में आज दरसल लोगों की निगाभ बजट से जादा इवेबिल के इंप्लिमेंटेशन पर थी क्योंकि आज से देश में बड़े पैमाने पर कुछ की मोम लेडिस खबरों के लिए यूही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले